हाई गाईज वेलकम डेक्ट मैं चैनल मैं हूँ सुगम और मेरे चैनल पर फिर से एक बार आपका स्वागत है तो अगेर मैं आज आप लोगों के साथ अपना वेट लॉस का ड्रिंक शेयर करने वाली हूँ कि शुरबात में जब मैंने वेट लॉस करना स्टार्ट किया तो मैं किस चीज से स्टार्ट किया क्योंकि इस समय जो मेरी सीरीज चल रही है वेट लॉस की सीरीज चल रही है तो फर्स जिस ड्रिंक से मैंने स्टार्ट किया था यानि 75 जब मेरा वेट था और उस समय मैंने जो है अपना वेट रिड्यूस करना है कि जो सबसे पहले मेरे पहल थी वो मेरा ड्रिम कौन सा था वो मैं आज आप लोग साथ शेयर करने वाली हूं इसे कैसे लेना है कितनी बार लेना है कौन को नहीं ले सकता है कौन को नहीं ले सकता है इसके सारी information वीडियो के आगे में है तो पूरा वीडियो देखना बहुत important है आधी information मत लीजेगा तो time for waste नहीं करते हैं और चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ लेकिन उससे पहले जिन लोगों नहीं मेरे चानल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज फर्स्स पॉल चैनल को सब्सक्राइब करें और उसकी बगल में जो बैल ऐकन लगी है उसे प्रस करना ना भूले ता कि आप मेरे लेटेस्ट वीडियो क अप्रेट पासे तो चलिए चलते हैं वीडियो की तो चलिए चलते ही लिए लिए आपको बनानी के लिए आप मतलब कि आपको छिलका नी उतारना है दन ऐसे वाश कर लेनी है बहुत अच्छे से वाश करना है और आपको इसमें जो है गिसकर आप अलग गिस सकते हैं कैसे करके आपको इसमें पूरा एक इंच का अधरा कटुकड़ा है वह अच्छे से डाव देना है और कंजियों का तरीका भी मैं आपको बताऊंगी कि आपको कैसे लेना है लेकिन पहले मैं आपको बता दिखा रही हूं कि आपको लेना और ध्यान लखिएगा एक इंच से उपर इसका टुकड़ा ना हो क्योंकि ज्यादा जो है वह आपको प्रॉब्लम कर जाएगी तो एक प्रॉब्लम कर दिखाएगा तो अभी गैस अपनी पुरी स्पूल के ही रखिए जब हलका सा बॉइल होने लगे तब आप अपनी गैस थीज़ा कर दिखाएगा किस तरह से मैं इसमें वाश करने की हूं ताकि सारा जो जितना भी अधरत है वह अप्रेश में सभी जाएगा और मेरा जोड़ा इंग्रीडियनुट है और प्रेंड्स मेरा जो दूसा इंग्रीडियन्ट है वो है दाल चिनी दाल चिनी पाउडर मत लीजगा यही बाली ही यांई सूखी जो आती है है जाती अनी भी मार्कट मुझाएगे बहु तीज़ी मिल जाहेगी 10-20 अले है जो बोइनज जब ऑड़ा गया फैसे ही 5-10 ने लोह अजानी को अगर को जानु और जो भाब के द्वारा बहार निकले तो आपको थोड़े देर इसे मुश्किल से दो से तीन मिनट तक इसे ऐसे ही रहने दीजेए तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं और मैं आपको दिखाती हूं कि आप देखिए ये जो दालचीनी का कलर है अद्रा का कलर है मिक्स के सारे कलर जो इसमें आपने है तो ये जो हमारा डिंग डिंग है वो रेडी है और आगे मैं बताती हूं कि आपको इसे कैसे लेना है किस टाइम लेना है और कब-कब आप इसे ले सकते हो कौन ले सकता है कौन नहीं ले सकता है तो चलिए मैं आपको बताती हूं कि इसे तो फ्रेंट्स इस डिंग को आपको जैसे मैंने इसे एक लिटर बनाया है तो आपको इसे वह एक तो यह करिएगा कि जब भी आप डिनर मतलब ब्रेक्फास्ट करिए उसके बाद आप इसे जैसे की थोड़ा ले लीजे दैन इसके बाद जब आप लंग कर रहे हो तब आप ल सकते हो अगर आप इसे कोई भी जैसे की जो इवनिंग भिंग है मॉल इशिक लिट ले दैन वह तो आप इसे पूरे एक लिटर पानी को इसके बीच में कंस्यूम करिए अगर नहीं कररे हैै तो आप इसे आप इसे दान मॉर्νηग की ले नी में आइ बृंग इं या नाइशि और जो इमनिंग में थर बहुत स्नेक्स लेते हैं अगर कुछ भी शुगरी आपने खाया है तो बोड़ी में डिजॉल्व कर देता है और फाट को में होने बहुत जादा है और इसे रिलेटिड कोई भी कोश्चन हो तो मुझे आप इसके नीचे नीचे पूसकती है और इसके अगर में कौन सा मैंने बिलिया था वह भी मैं आज आज यकल या प्राइडे हो आपसे शेयर करो नहीं मैंने अलरडी बोला है तो विट लॉस की जर्णी में फर्स में जो ड्रिंग था वो यह था जो मैंने अब को बताया इसके बाद मैंने एक सप्लिमेंटर रिया था जब वज़े से बोडिक बहुत ज़़ा पेइन रहता था तो इसमें जो मैंने दालचीनी यूस किया है उस दालचीनी की वज़े से बोडी का पेइन भी गया था स्वालिंग भी गय थी क्योंकि अध्रक है तो बोडी में एंटि बायोटिक का भी काम बहुत अच्छा से किया था एक चीज में और बता हुँ कि थाइरट पेशन अराम से ले सकते हैं पीसीओड पेशन अराम से ले सकते हैं और जो पोलते ना नरीशिंग मधर के बारे में आप कुछ नहीं बताते हो प्रेगनेट ले सकती हैं यह चीज धहान रखेगा क्योंकि अगरत है तुड़ी गरभ ह होती है दाल चीनी थोड़ी गरम होती है तो प्रेगन लेडी मत लिए लेकिन नरिशिंग मदर ले सकते है क्योंकि अपकी जब बच्चे को मिलेगी तो इसे सड़दी की पॉब्लम नहीं होगी आपको मेरा ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और पसंद आया होगा तो बर-बर के लाइक करिएगा चानल पसंद आया तो सब्सक्राइब कर दीजेगा तो मिलती हूँ अपने नेक्स वीडियो में प्राइडे के जो वीडियो आएगा वो जरूर धियान रखिएगा क्यो कि मैं उस सप्प्लिमेंट के बारे में बात करूँगी जो मैंने इस ग्रेट और ड्रिंक के बार लिया था तब तेक के लिए बाई बाई